मेरी प्राइब दोस्त पता है क्या आज मैं आपको एक्जाम करेकर पर ना एक तरह तरह के क्वेश्टन जिसमें एक्चुली नहीं चैनल बनाया है यह चैनल इसलिए बनाया गया है कि ताकि आप सारे स्टुडियन जो घर बैठ के रह रह रहे हैं या कहीं भी दूस्तान में है तो सारे क्वेश्टन बनना सुरू हो जाए तरह तरह के चीज पर लाऊंगा हर तरह के चीज बिल्कु सिस्टमेटिक धंग से ताकि आप घर बैठ करके भी आप कहीं से रह करके भी एक अंग्रेजी में कोई भी एक्जाम निकाल सकते हैं चाहिए SACO, CGLO, CPO कोई भी पास आसानी से कर सकते हैं तो आई देखते हैं एक करके फड़ा फट जल्दी से क्वेश्टन बनाते हैं यहां पर देखो एक कॉमन एले का क्वेश्टन है डॉक्टर रितू वाज एक्स्प्लेंड दा विनिफिट्स ओफ दूइंग योगा एट लिस्ट फोर टाइम्स अव पूछा है यह SAC CPOM पूछा है एसाइम पूछा है तो हर जगह पे कॉष्टन पूछा हुआ है तो ऐसे जब बनाएंगे ना पूछा वा प्रिबियस कुष्टन बनाएंगे तो आपको अंदर से कॉट्छेंश आयगा और ऑगान तो किसी वी कॉष्टन को बड़े असानी से तो आपने बना भी लिया होगा बहुत अश्य अंसर आ रहे हैं सारे बच्चों के बहुत सुंदर डॉक्तर डीतु वाज एक्सप्लें अब देखिए वाज है तो आपने प्रहा होगा डॉक्तर डीतु क्या काम कर रहा है सब्जेट का और सब्जेट के बाद जब हेल्पिंग इस एम आर वाज वेर हो यानि आपके पास सब्जेक्ट हो सब्जेट के बाद इस हो एम हो आर वाज वर कहां ध्यान है मेरे दोस्त वाज वर के बाद हमेशा वर्व का थार्ड फर्म आता है अगर इसका वर्व का फोर्थ फर्म लगाते हैं तो इसे हम कॉंटिनिवस टेंस क क्या कहते हैं क्या स्टुना अपने कॉंटिनिव और अगर भी थरी हो ना इसे पैसी बहाई कहते हैं और भी फोर हो तो एक्टी बहर चाह रहा हुआ बड़े स्मघ्जार एक रॉग तो वह एदा हिए आपको कि रितु के बाद वाज आया है कि इसका मतलब है helping verb है अब helping verb के बाद explain यहां B1 है जबकि होना क्या चाहिए था? वर्ब का third form क्यों होना चाहिए था? Passive voice तो Dr. Ritu वाज explained the benefits यहनि explained कर चुकी है उसके दोरा explained हो चुका गया है तो इसलिए इसे मार वाज वेर के बाद V3 और V4 कुछ भी आ सकता है लेकिन पहशान ना आपको है तो बोलो इसका answer कहा होगा तो इसका answer हमें A में लगाएंगे explained में यहां पे ED लगाना पड़ेगा तो हो जगा explained अब समझ में आ गया होगा आपको explained करना पड़ेगा क्योंकि यहां पे passive voice है active voice नहीं है यहां तक बाते आपको समझ में आ गई होगी बहुत सुन्दर जबाब सबन दिया है question number 2 देखते हैं जल्दी से फटा-फट question 2 देखो और मेरे साथ share कर बताओ मेरे साथ बनाओ चुकि यह questions बनाने का है खेलने का है यह भी सत्रें पूछा गया है यह भी CPSI का है CPSS पूछा गया है मैं वही question उठाया हूं जिस पर आप दिमाग लगा सकते हो बहुत सौट-कट question है can you imagine बनाइए फटा-फट यह पता है क्या common error का questions है ताकि आपके एससे CGL, CPO, कोई भी exam होना आसानी से निकल सकता हो स्चुटक्यों में काम हो सकता है तो can you imagine that she has 35 पे 35 मतलब 35 35 क्या होगा डिजिट हो गया इसके बाद कोई भी noun आएगा तो यह noun हो जाएगा प्लूरल यह चैनल आपके लिए बना गया है इससे बड़ा तुफान चाहिए ना तो डिजिट से लिए से लिए स्पोकन है लेकिन यहाँ पर क्या काम करना है सिखने वाला है तो यह बच्चे को सेर करो जो बच्चा बना चाहते हो common error तो यहाँ क्या का तो 35 पेर हो गया तो 35 पेर नहीं प्रिवल हो चाहिए तो पेर के साहँ पेर का होगा पेर सुज क्यों किसके पर थार्टी फाइब है तो 35 पेर सुज पेर सुज आई गेटिंग तो समझ माँआगे अंसर का हो गया सी में यहाँ पेर को पेर्स करना पढ़ेगा जल्दी से एल्ला कुशन देखो फटाफट आई बाज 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 पैसी बाज अब जर्स था ना ऑन 14 जुलाई क्या अंसर दिया बी इस कांसर क्या होगा बी क्यूं सर तो 14 जुलाई यहाँ पे वर्ड आफ का परियोग होना चाहिए था क्योंकि जब भी हम देट लिखते हैं तो आफ का परियोग करते हैं यानि on 14 जुलाई 14 जुलाई 15 अगस्त तो इस तरह से आफ का परियोग करते हैं इसको याद कर लेना है ताकि एकजाम में पूचे तो बना देना है पूचे तो बना देना है इसलिए पढ़कर कर रखना है इसको समझ में आपको आगया होगा अगला है अगला है अब देखिए गावर्मेंट ओफ़र्ड इम कलरकेल जॉब बट ही तरन इन ओभर अब देखो return, government ने offer किया उसको color keyal job, government ने कहा color keyal job low but लेकिन उसने turned in over, उसने reject किया है, turn down किया है, तो turn down, एडान फ्रेज है, जिसका मतलब होता है reject करना, क्या करना, reject करना, तो आजकल ऐसे भी question फ्रेज पर पुछा जा रहा है, तो आजकल एक्जाम के question फ्रेज पर पुछा इसको बनाइए मेरे साथ जितना प्रैक्टिस करेंगे, the more you practice, the more you perfect, जितना प्रैक्टिस करोगे मेरे दोस्त, उतना आप बनोगे perfect, कोई बाते नहीं कर रहा हूं, मेरे भाई, सिधा मैं सिखाने का प्रयास कर रहा हूं, कोई अजुल फुजल बाते नहीं, सिधा हीट क्योंकि निंद से आलस आएगा, आलस से पढ़ नहीं पाओगे, इसको practice में मन नहीं करता करने का, जबर्दस्ति करो, बस देखते रहो, देखते देखते सिख जाओगे, अग्या देखते देखते पास कर जाओगे, इससी, बस करने का प्रयास करो, अगला word हम लों का मिल रह है, कि भाई, एक word है, अलफावेट, और एक word है, अलफावेट, बस में रहो, एक word है, अलफावेट, तो अलफावेट का हिंदी होता है, भासाएं, इस का हिंदी क्या होता है, भासाएं, यानि अलफावेट का हिंदी होता है, भासाएं, और अलफावेट का हिंदी होता है, वर्नमाला वर्नमाला अब बताओ चार साल की उमर में आपने क्या सिखा था अपने से पूछो ना चार साल की उमर में तुमने क्या सिखा था भासाएं सिखा था या वर्नमाला सिखा था जल्दी से मुस्कु आ रहा है देखो चार साल की उमर में तुमने क्या सिखा था 4 साल में नहीं, 40 साल में ठीक से सिख नहीं पाते, तो क्या सिखा था, वर्णमाला, यानि एस हटाना पड़ेगा, अंसर हो गया भी, समझ माया क्या गलती है, यह नाउन में प्रहाऊंगा, जै टॉपिक पढ़ना है, तो आपको नाउन क्लास दिखना पड़ेगा, डेसल इंग लिगिस्तान, वाटर का मतलब पानी, वाटर समूद्र, अभी उस का मतलब गाली, अभी उजेद, समाध्य कुरतिया, ड्रक, यादाला है, ड्रक का मतलब मेदिसिन, ड्रक्स, नसीला पड़ेगा, अल्फा वेट बढ़नमाला, अल्फा बढ़नमाला, तो बोलो, चार साल की मुर में क्या सिख गया था, वर्नमाला, ठीक है, यह समझ में आपको आगया होगा, अगला कोशन दो जादी से, the main purpose of the visit is to develop a close relationship among the two countries, जल्दी से जवाब दो, जल्दी से जवाब दो, जल्दी से जवाब दो, जल्दी से जवाब दो, अंसर मिल गया, बढ़ा क्लिव है, यह ह टीर वन का, से सी का कोशन है, सोला में पूछा हुआ कोशन है, तो क्या कहा हमने, the main purpose of the visit is to develop a close relationship, यहने की मेरा आने का main purpose क्या है भाई, कि relationship क्या हो, डेवलप हो, among two countries, दो देशों के बीच में, तो देश, दो, आपने preposition, जितना भी grammar पर हो, उसको apply करना आएगा, apply कहां तो among का प्रोग, among और between में क्या अंतर है, among का प्रोग करते हैं दो से जादा क्युते हैं, the PM is standing among the crowd, तो among the crowd, crowd भी धर सा रहा है, तो among आजाएगा, between यहाँ पर प्रेओगी, between का प्रेओग होना चाहिए था, यहाँ की between का प्रोग करते हैं, दो के लिए, among का प्रेओगे हाई के लिए तो बृता यहां पर समंध में आता कितने बचों सई था बहुत बली आपका सही था भॉत सुंदर जाए कि अगिया दिखते हैं तो लिए वेशफंद कृट सब्चेट्स एउए को अगर सब्चेक्ट वीद मौ थीरूं वो अपना वादा अपने पास रखा, keep his word, यानि promise तोड़ा नहीं, लेकिन यहाँ पर one है, तो one क्या स्थाम पर है, one अगर subject हो, one pronoun हो, तो इसका जो possession होता है, once होता है, यानि इस one हो, तो उसका possession क्या होता है, once होता है, तो यहाँ पर his क्या स्थाम पर मुझे once करना पड़ेगा once ऐसे लिखेंगे, o-n-e apostrophes, o-n-e apostrophes, once करना पड़ेगा, तुम्हारा सही था, किसका सही था, बहुत बढ़िया, आप लोग न तुआ सब प्राक्टिस करो, और मैं सब जानता हूँ किसका सही था, मुझे सब दिख रहा है यहाँ से, राइट, आगे दिखते हैं गोर से, एहला कोशन कर रहा है, if you turn the corner, if you turn the corner, you will find a house, you will, if you turn, यह present conditional sentence पहा होगा आपको, यदि तुम पहोगे, pass करोगे, if you read, you will pass, तो पहला clause यदि प्रेजेंटेंस का हो, तो आने वाले clause में future होता है, हाँ, कहा मजा दे रहा है, कहा ध्यान है आपका, बिल्कुल focus करो, क्योंकि यह एक्जाम का सेसन में ले रहा हूँ, यह सिधा, SACC, CPO, UPSC, सारी एक्जाम में काम आएगा, इसका नाम है common errors, जितना मेरे सब प्रेक्टिस को, हमने आपके लिए एक चैनल का निर्मान कर दिया, एक्जाम cracker, यहां सब एक्जाम cracker करोगे, सिधा to the point exam cracker, exam cracker, नाम ही इसका cracker करने के लिए, तो जब अरदस चैनल है, तो हमने कहा, if you turn, यदि if clause का प्रेक्टिस में किया जाए, तो आने वाले clause में will के साथ simple भीवन लगाते हैं, तो found होगा, तो find होगा, जल्दी से, ऐसे भी तो will से found हो सकता ना, models के बाद हमेसा भर्वका, क्या, पहला फॉमाता है, यानि कोई भी models हो, चाहे will हो, चाहे cell हो, model के बाद भर्वका first मोता हो, चाहे will हो, चाहे उड़ हो, चाहे सूड़ हो, will हो, चाहे सूड़ हो, कोई भी form हो, कोई भी 10 models हो, will हो, सेल हो, सूड़ हो, उड़ हो, कुड़ हो, मैं हो, माईट हो, कुछ भी हो, सब के साथ हमेसा भर् पुटा होना क्या थे था भीवन जो क्या होगा find found क्या है गलत है स्मझ माइध आगे बढ़ते जल्दी से जल्दी बराऊँ दस्टा शीवेर साइकलोनिक का स्टॉर्म है लेफ्ट बिहाइद ट्रायल ऑफ माईजरी देखो को से अब यहां पर देखो नमुना सेवेर साइकलोन सेंट बहुत गंभीर साइकलोनिक जोगते हों आप लोग आप पहते हो जिग्राफी सैकलोन आता रहता है तुफान हवा तुफान आंधी तुफान आता है अस्टॉर्म तुफान हो गया है लेफट छोड़ गया हम लोह की बीच में बिहाई बीच जब तुफान आता है तो तारिल मतलब प्रेल कराए उसका इसका ट्राइल करों तो ट्रायल मतलब क्या होता है? यानि मायजरी का नमूना दिखा ज़ता है तो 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 आगला पुस्टों को आगया होगा अब देखिए अगला कोशन है she does not listen to me because she is senior than me अब यह word तो आपको आता होगा senior है ध्यान दो senior है junior है prior है ठीक है इस तरह के बहुत सारे word है जिसके बाद two का प्रेवग होता है senior है junior है prior है posterior है बहुत सारे word है posterior है बहुत सारे word और भी मिल जाएंगे सब्सक्राइब है तो इस सब्सक्राइब के साथ क्या लगाते हैं तो बोलो senior than me senior to me बहुत असा अचा अब को आता था पहले से बहुत सुंदर नहीं भी आता था तो स्थाए जिसके अंत में OR लगे होते हैं चाहे senior हो junior हो inferior हो कोई prior हो क्या लगेगा टू लगेगा 10 का प्रियोग करना गलत होगा गलत होगा समझ पारव सब लोग यह भी दोजार सुलम पुछा हुआ है तेर फॉस्ट में एससे से कोश्चन है मैं प्रिवियस ले रहा हूँ जिससे की होता क्या बहुस एक्जाम है MTS मेरफोर्स में कि बार बार कोश्चन का वराइटी वहां से यहां आखिर नए ने कोश्चन कितने बनेंगी अगर प्रिवियस प्रिवियस प्रिक्टिक मेरे साथ करो रोज आओंगा डेली आपो आपके दर्वाजे पर नौक करूँगा मैं सिखा कर छोड़ूँगा पांच चैनल सिर्फ आपके लिए है DSL English, DSL Spoken, DSL Learning, DSL Exam करे कर और मन न लगे तो बी तुफान यानि मन न लगे बेचैनी हो तो क्या सिखना है बी तुफान पर तुफान मचाना है धन्मेंस पर आपके लिए है पढ़िए इसको और साथ साथ देखे पांचो का नाम दिख दिए हमने DSL Spoken, DSL English इस पर सब्सक्राइब पता है कितना है साट लैक्स देख रहा हो DSL Spoken English लगभग साड़े पांच लैक यह आप देखना है DSL Learning लगभग वन पॉइंट देख लेना कितना है 1.3 लैक्स क्या सब्सक्राइब होगा एक्जाम क्रेकर जो आपका है लगभग 55 तो इस तरह से बी तुफान लगभग 530 लैक्स सब्सक्राइबर तो यह सब आपके लिए है मोटिवेशनल चाहिए तो बी तुफान एक्जाम चाहिए तो एक्जाम क्रेकर स्पोकेन चाहिए तो पूरा चीज़ सिखना है तो बड़े बाले पाज़े सब कुछ इसमें ग्रेमर फांडे सब कुछ इसमें इस तरह से इसको करिए प्रैक्टिस और अगर कुछ पढ़नाव डिटेल तो करांतिकारी इंग्लिस एप पर पढ़िए यह सब सुविधा है करांतिकारी इंग्लिस एप पर पूरा वोकेबलरी एससी का फ्री है एससी का जितना वोकेब होता है एससी सीप्यों यूपिसी का सारा वोकैब क्रांग तिकार उनिस्टैब पर प्री आप कॉस्ट कोई पैसा कोई चार्ज लेगा तिसको आप पढ़ने का प्रयास कर यहां से और डाउनलोड कर पढ़िए फिर मिलता हम आप से कल छोड़ूंगा नहीं सिखाऊंगा तब ही जाने दूँगा